हेलो दोस्तों मेरा नाम है रिशी केस और आप देखरें टेन मिलन फेट्स आज हम लोग पहली बार वीडियो ब्लोग बनाने के लिए जा रहे हैं पता नहीं क्यों आज सुबह से मेरा मूर था कि बना देंगे मैं चार-पांच दिन के लिए मैं आया हूं अपने बहन के घर बर कुछ क्रेज नहीं था तो मैं वीडियो वीडियो बनानी हाला कि मेरे पास बहुत सारे फोटो से कभी अगर जरुवत पड़े तो मैं दे दूंगा उस्तों यह हमारा पहला ब्लोग है तो हमने सोचा कि चलो एट लिस्ट भवान जी का नाम सुन के लेके ही हम लोग शुरू क में और जो बरंपुर में कहावा थे कि जो भी काम करें आपके जो घर के कुल देवी हैं जिसको हम घरेश्टों बोलते हैं तो हमारे घरेश्टों है मा मोहरी कलवा जो यहां से लगभग 11-15 किलमेटर के अंदर में उनका स्तान है पवीत्र स्तान है तो एक्शली जाने का कु एक है शिलकन और रहे रोहन तो यह मेरे छोटा भण्जा है रोन आई है मुझे हर चीज में यही मुझे गाइड करता है कैसे वीडियो करें क्या नहीं करें कैसे पोजिशन दे क्या करें चोटा सा है बट बहुत जारा टैलेंटेड है तो हम लोग मिलके सम्जा रहे हैं और म मेरा जितना भी वीडियो एडिटिंग का गोर से वही सब कुछ सिखाता है जब मुझे बहुत सो चिखाया भी है तो चलिए देखते हैं कैसे क्या होता है जहिए मेरे साथ 10 मिलियन फैट्स में बन्जे लोग तो बोले हैं कि कार में जाएंगे पर मेरा मन है कि यार बुलेट में जाएं मेरा भीया का बुलेट है आगह से कम एक तीने, चार साल और नहों ने खरीजा था था थ 55े लोग आज हलते जमाने में तो बोलत रहे था कार ले के चले कार ले कर जा नहींupun Rap मेरे भांज्व का जानुह में लोग तो एक कार लेके जाने का बोले थे और यह ď अपर एक शुद यरोग गारी में बैठने का अलग ही मज़ा यार बुलेट में बहुत दिन के बाद हम लोग इसना मौज मस्ती में कर रहा हूं थोड़ा गट्टा बट्टा ज्यादा है घर वगर आप बना रहे हैं संक्रा रोड है बरंपुर के नाम से प्रसिद है और अभी यार गाहां अधियाद के तरह ही लोग बगड़ा सब रहते हैं तरकी के मोड़ पे तो चल रहा है बरंपुर मेरा बच्पन मेरा सब कुछ बरंपुर से स्टार्ट हुआ कि दोस्तों इसको आस्का रोड बोलते हैं यहां से लगबग तीन किलमेटर के बाद आपका दूफ बाइफ्रक्शन मिलेगा जहां पर एक पंडी के जाता है और एक आस्का के तरफ जाता है तो मजा है यार बरंपुर में अलग है इसमें लोग बहुत मिलंग सार हैं आपको कि अगर बाहर कोई आता तो कुछ भी बूचने तो बहुत सपोर्ट करते हैं बहुत कि लोग की मेरे बांजलों बहुत मस्ती कर रहे हैं पिछे पेस्टें हाला कि वो अलग बाइक में हैं मैं अलग बाइक में क्या करें एक गड़ी में दो ही लोग सवार करते हैं कि वैसे दोस्तों बारंपुर में तो बहुत सारा चीजे हैं देखने के लिए कफी कफी प्रस्रीद चीजे हैं जैसे कि यहां से हैं दो थीजे होगा हैं तारा तारेने टेंपुल और फेमस बीच भी है यार यहां से 15 किम्टर दूर एक गोपलपूर के नाम से जानाया आथा है आप अच्षवा का अच्षवा वहां पर आते हैं प्रजिनन करते हैं वहां पर आंडे देते हैं वाल का बत्त फिमस है और यहां से करीब 50 km डूरा अगर तरह तुटत पाणी भी है वहां पे गरम पानी अश्य निकलता है काफी अच्छा मानौरा लंग जगा है वहां पर पार दोस्तों अभी हम लोग फर्स्ट गेट के नस्दिक आ गए हैं फर्स्ट गेट क्या होता ना अगर आप आसका सहाप आएंगे तो पहले एक गेट पटता था यहां पे वो गेट पे आपको चेक गेट पोल सकते हैं पुलिस का एंट्री होता है आपका हर चीछ का नोटिविजन पाइट सामने से आपको यह रस्ता जाएगा आसका रोड जाएगा और हम लोग जिस तरफ से जा रहे हैं वह दिगपंड हो के वह बने शर तक निकलेगा वह दोस्तों आसने निकलने में ही तोड़ा लेट हो गया था करिब करिब चार बज गया था क्योंके रोहन वह घर चल और फोन किया कि मामा मुझे तुड़ा आने में पुरा लेट हो जाएगा सिलकन और मैं तो काफी जल्दी से हम लोग रेडी होके पूरा इंसायर कर रहे थी कब रोहन आय और मिल्के निकलेगे तो अगले वीडियो में हमारा गोपालपुर का टूर है देखते हैं कि गोपाल कीजिएगा ताकि हम आपको अगले वीडियो में और अच्छा आपको करके दिखाएं सुभे जब निकला था तो पता नहीं था कि पेट्रोल है कि नहीं है अभी दुड़ा देखते हैं अगर आगे में शामने में कोई अगर पेट्रोल दिखाएजे तो लगा देगे पेट् कर दो नहीं है लिजी हम अभी गेट के पास आ गये हैं यहां से करीब चार किलमेटर होगा साइद मंजिर अभी आने के टाइम पे वह पेट्रल पंप एक गाड़ी पीछे में खड़ा था उसमें वह तीन लोग सवार थे उनको मलब्रे बत्तमीश टाइप के वह बात कर रहे थे क्या कर सकते अब किसको भी वह अपने धुन पे सवार थे इधर उधर की बाते कर रहे थे मैं सुनके आगया बच्पन में मैं इधर आया था कभी करीब मुझे जब 5-6 साल का हुआ था तब मैं घर के लोगों के साथ आया था एक बार मंदिर का उस टाइम पे तो इतना चोड़ हो गया यहां पर पहले तो यहां पर पूरा सनाटा था जाने में और आने में बहुत दर लगता था जल अगर कर देखते हैं कि क्या है क्या ने उसका सीचूशन दस्तों हम लोग आधे रस्ते आ गए हैं करीब करीब साथ आठ किलोमेटर तो आ गए हैं यहां से लगबग तीन किलोमेटर दूर है हम लोग बस मंदिर के पास में पहुंचने वाले हैं अच्छा शुकून वाला जगा है हर थरा हर्याली हर्याली है खेती वेती मस्त है हम लोग शहर में जो रहते हैं तो यह सब देखना तो बहुत दिन के पहले में आया था तो थोड़ा किसी से पूछ लेने से अच्छा रहेगा कि कहां पर है कि न दूरा और जाना है अ देखता हूं कोई रस्त में दिखाई दे तो पुछता हूं को यहां पर तो अच्छा कासा पहार परवत है अधरा अधरा साहे सामने में एक चाचा दिखे रहे हैं देखते हैं मामोरी कड़वा के हमारे जो यहां के जो महाराज थे तो वह बड़े साधक थे मामोरी कड़वा के तो वह हर रोज पुजा करने के लिए पहार चड़के उपर जाके उनका फूल वगएरा जो भी उनको पुजा का साधन था करते थे तो एक दिन क्या हुआ मां खुद विराजमान होके उनको बोले कि बहुत भक्त लोग इतना चड़ाई चड़ने में थोड़ा उनको परिशान होता है तो ऐसा करो मैं एक लोटा जहां पर लोटा गिरेगा आप वहां पर मेरे लिए एक मंदिर बनवा देना जिसके वज़े से मतलब बहुत सारे जो भक्त हैं वह आराम से आके देख सकते हैं मेरे पूजा कर सकते हैं तो इस लिहास से उन्होंने फिर नीचे में उनका मंदिर बनाये थे भवान माता का तो को अब हίνगे हैं की महरकड़ा पहुंच गये हैं के मंदिर फिर का मुक्हे द्वार है जासे हम लोग अंदर के तरफ जा सकते हैं आप यह देख सकते हैं माताज़ी का मंदिर हैं काफी पुराना और दिव्य मंदिर यहां तो बहुत लोगों का यहां पर आना जाना है कर दो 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 दो देखने के लिए क्या-क्या और भी चीजे हैं देखने के लिए जलते हैं कि अच्छा जगा है याद बैठने के लिए और भी अच्छा लेगा है दोस्तों हर जगा पुरा पहाड परवथी भरा पड़ा है इधर आप चारो तरफ देखेंगे तो हर जगा यहां पर पहाड पहाड नजर आएंगे और घना जंगल भी है इसमें पीछे में भगवान जी का मंदीर है और उपर में पहाड में जैसे की मैंने बोला था उस पहाड में ही में देवताब बसे हुए हैं अभी थंड का टाइम में तो बहुत सारे लोग आये रहे हैं अपना तिक्निक पाने के लिए लिए बहुत बढ़िया कर दिया है पहले तो बहुत पुराना पुराना था कि शांत परिवेश है यहां पर और यह जो शीड़ी है यह उपर पहाड में भगवान जी का वहां पर पीठ है जहां से ही सुष्टी शुरूहा था जैसे बोला जाता है जाता है हमारे यहां पर कालेश्वर मंदिर है मंदिर के पुजारी जी हमारे साथ उनके साथ अभी थड़ा बात करते हम लोग इंट अच्छंदी कालेश्वर महादे बहुत शंदी पुजारी जी का कहना है कि उपर में माता जी का निवास के पास एक छोटा सा एक लिंग भी है जो शीवलिंग बोलते हैं जो शीवलिंग के चारों तरफ करीब करीब एक दस से पंदरा नाग शांप जिसको कोब्रा असनेक बोलते हैं वो हर रोजा के वहां पर रहते थे तो एक दिन उनको शपना आया पुजारी जी को के वहां से नीचे लाके मुझे यहां पर बिरेजमिन कीजिए शिवी जी का तब से यहां पर उनका एक मंदिर पतिष्ठा ह यह करीब स inh sada 507 शाल पुराने के बात हैये हर साल दुर्गा पुजा च के अस्टमी के दिन यहां पर बढ़ा एक का जत्रा होता है और लोगों का कहना है इवन पुजारी जी का भी कहना है कि यहँआ पусаुए भाहान आता है और Pixi की डिन दोस्तों यही पहाड का उपर जाने के लिए यही मुख्य रस्ता है यहां से ही लोग पूरा पहाड चड़ते हैं कम से कम एक हजार स्टेश होते हैं इसमें चड़ने के लिए और कहां जाता है कि बीच में थोड़ा स्टेश में नहीं है आज का ब्लॉग यही पर खत्म होता है क्योंकि शाम हो गया है करीब करीब 6 बज़े और सब लोग जा रहे हैं यहां से हम भी निकल रहे हैं तो अगला वीडियो हमारा नेक्स्ट आ रहा है कुछी दिनों में तो फिर मिलते हैं यार अगले वीडियोंगा सपोर्ट चाहिए और हमारा चैनल्स को सब्सक्राइब कर दिजिए यूटूब में आट अगला वीडियोंगा कर दो कर दो और खर वाला वीडियोंगा